अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to my channel real beauty secret. Friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जनाब आज मैं लेकर आई हूं आपके लिए Remington Hair Straightener का रिव्यू। इसका मॉडल नंबर है S3500। तो जनाब इसको मैंने ऑनलाइन ही बाय किया है। लोग बहुत ज़्यादा डरते हैं इसको ऑनलाइन बाय करते हुए, लेकिन आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़बरदस्त है। और ये मैंने फ़र्स्ट टाइम नहीं मंगवाया, मैं 6-7 टाइम इसको बाय कर चुकी हूँ ऑनलाइन। ये इसका वारंटी कार्ड है और आप इसको बिना किसी झिझक के मंगवा सकते हैं। यहाँ पे उन्होंने एड्रेस भी दिया है, कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया है, व्हाट्सएप भी है। आप यहाँ पे कांटेक्ट करिए, आपका कोई इशू है, आप कुछ भी डिस्कस करना चाहते हैं इनके साथ करिए और इनको ऑर्डर कर लीजिए और बहुत ही अच्छा स्ट्रेटनर इंशाल्लाह आपको आ जाएगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये यहाँ पे अभी 10-10 का बहुत ही अच्छा डिस्काउंट चल रहा है। ये तकरीबन 11,000 का स्ट्रेटनर है जो इस टाइम हमें 8500 में मिल रहा है डिलीवरी चार्जेस के साथ। और जनाब ये इसका है हीट प्रोटेक्टर बैग, मतलब इसमें आप रख सकते हैं, अगर ये गर्म भी है तो ये इसको हम लोग ऑन करके दिखाएंगे। और जो इसकी हीट एडजस्टमेंट और पावर की तमाम डिटेल में मैं वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर आप पहली बार आए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि मैं जब भी कोई मज़ीद वीडियो शेयर करूँ तो उनका नोटिफिकेशन भी आपको टाइम पे मिलता रहे। तो जनाब इसको ऑन करते हैं। तो जी यहाँ से हम इसका स्विच लगाएंगे और जी इसको ऑन होने के बाद अब ये देखिए, इसको हम लोग इसका जो बटन है ये पावर का 0 पे ये ऑफ़ है और 1 पे ये ऑन हो जाएगा। 0 पे ऑफ़ है, 1 पे ऑन हो जाएगा। जैसे ही आप ऑन करेंगे इसकी जो ब्लू लाइट है ब्लिंक होना शुरू हो जाएगी। It means कि ये ऑन हो गया है। तो जनाब ये इसका हीट एडजस्टमेंट है, ये जो 150 है ये इसका लोएस्ट टेम्परेचर है और अगर आप इसको हाई करना चाहते हैं तो थोड़ा मज़ीद कर लीजिए। 230 इसका हाईएस्ट टेम्परेचर है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा फ्रिजी हैं, डल हैं, हार्ड हैं तो आप इसको 230 पे रख के यूज़ कर सकते हैं। तो जनाब इसकी प्राइस 8500 है जैसा कि मैंने आपको बताई है। और इसकी एक ये बहुत अच्छी क्वालिटी ये है कि ये देखिए इसकी जो प्लेट्स हैं सेरेमिक प्लेट्स हैं और इसके साथ साथ देखें इसमें कितनी अच्छी फ्लेक्सिबिलिटी है। फ्लेक्सिबिलिटी का ये मतलब है कि आप जब भी कर्ल्स करेंगे, स्ट्रेट करेंगे तो आपके बाल खिंचेंगे नहीं और बहुत स्मूथली आपके हेयर स्ट्रेट हो जाएंगे। इसका लॉक का बटन है, आप लॉक करेंगे तो स्ट्रेटनर बंद हो जाएगा। बंद मतलब जो इसका क्लिप है वो बंद हो जाएगा। और आप इसे ऑन करेंगे, इसका लॉक खोल देंगे तो उसके बाद ये आपका स्ट्रेटनर जो है ओपन हो जाएगा। ऑन नहीं होगा, ओपन हो जाएगा। इस स्ट्रेटनर को आप सैलून में एज आ प्रोफेशनल भी यूज़ कर सकते हैं और आप इसको घर में अपने पर्सनल यूज़ के लिए भी लेना चाहते हैं तो बहुत बेस्ट है। आप इसे बिना किसी झिझक के बाय कीजिए और आप इसको यूज़ कीजिए। तो जनाब एक जो इसकी लोग डर जाते हैं ये बंद करने के बाद कि शायद हमारा स्ट्रेटनर ख़राब हो गया है। ये देखिए इसको मैंने बंद कर दिया, इसको मैं लगाऊंगी तो आपको लगेगा कि जैसे आपका स्ट्रेटनर ख़राब हो गया है या ये चला ही नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसको आपने पावर के बटन को दोबारा से ज़ीरो पर लेकर आना है और ज़ीरो पर लाने के बाद जब आप 1 पे आएंगे तो जो आपका स्ट्रेटनर है ऑन हो जाएगा। अक्सर लोग जब इस तरह स्विच लगाते हैं डायरेक्ट वो डर जाते हैं कि हमारा स्ट्रेटनर ख़राब हो गया। ऐसा कुछ नहीं है, बहुत अच्छा स्ट्रेटनर है। आप इसको बाय कीजिए और बताइएगा कि आपको कैसा लगेगा। तो इसकी एक और भी चीज़ है, पहले जब मैं स्ट्रेटनर मंगवाती थी तो जो इसका स्विच है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। अभी जो है ये 3 लेग्स के साथ है और जो मैं पहले मंगवाती थी स्ट्रेटनर वो 2 लेग्स के साथ है और इसका कोई इशू नहीं है, ये भी बिल्कुल ठीक है, परफेक्ट है। और जो अभी भी न्यू आया है ये भी बिल्कुल ठीक है। आप देखिए इसके वायर वगैरह वगैरह सेम है, जस्ट इसके स्विच में फ़र्क उन्होंने किया है और बेहतरीन है। मिलेंगे नेक्स्ट इंशाल्लाह किसी अच्छे से वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।